अगर घर में बेसन नहीं हो तो परेशान नहीं हो, कड़ी बिना बेसन की भी बनाई जाती है। तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिए।
तो यहाँ पर देखिए मैंने दो कप चने की दाल ली है। ये सूखी वाली दाल है, जो घर में बेसन बनाते हैं ना, वो वाली दाल है। तो यहाँ पर दो कप ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए छः सात मैंने हरी मिर्ची ली थी, जिनको मैंने लंबा लंबा काट लिया है। दस बारह मैंने मीठी नीम के पत्ते लिए हैं तो इनको ले लिया है। अब हमें चने की दाल को तो ऐसे तो यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये सूखी दाल है तो हमें चाहिए गीली दाल। तो यहाँ पर देखिए हमने गीली दाल ले ली है, जिसको हमने ओवरनाइट सूख करके रख दिया था। अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं हो तो इसको गर्म पानी में सोख करके दो घंटे के लिए रख दीजिए तो आराम से ये फूल जाएगी। अब देखिए हमें फूली हुई दाल को पीसना है तो हम किस तरीके से पीसेंगे वो आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक हमें जाल ले लेना है तो अब हम मिक्सी में पीस कर तैयार करेंगे। तो दाल को इसमें डाल देंगे। तो देखिए अब इसमें आधा कप करीब पानी डालेंगे। पानी डालने से दाल हमारी अच्छी पिस जाएगी। तो चलिए पीस कर तैयार करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी दाल पिस कर तैयार है और मैंने बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाया है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये देखिए आसानी से बारीक पेस्ट बन जाता है, तो आप लोग भी बारीक पेस्ट बनाइएगा। अब चलिए दाल को हमें आधा डिवाइड करना है। तो यहाँ पर आधा हम दाल को एक बर्तन में डाल देंगे। जार में जो पेस्ट रखा है इसको एक साइड रख देंगे। चलिए सबसे पहले पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें स्वाद अनुसार लेना है नमक, आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से अच्छा कलर आता है तो आप लोग भी डालिएगा। यहाँ पर आधी टेबल स्पून मैंने ली है अजवाइन। अजवाइन से पकौड़ियों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो आप लोग भी अजवाइन डालिएगा। तो यहाँ पर देखिए अब अच्छे से मिक्स करेंगे हम। तो पेस्ट को हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। पकौड़ी के पेस्ट में हमने पानी नहीं डाला है, जितना पीसने में डाला था आधा कप वही वाला पानी डाला है, तो आप लोग भी मत डालिएगा। तो चलिए पकौड़ियाँ तोड़कर तैयार करते हैं। तो देखिए इस तरीके से पकौड़ी डालते जाएंगे और बहुत ही टेस्टी जालीदार पकौड़ी बन के तैयार होती हैं। आप लोग भी इसी तरीके से बनाइएगा। तो देखिए हम इसी तरीके से पकौड़ी डाल लेंगे। तो पकौड़ियों को हमने डाल दिया है, अभी इनको चलाएंगे नहीं, चलाएंगे तो हमारी पकौड़ियाँ बिखर जाएंगी। तो अभी हमें चलाना नहीं है। तो देखिए इसी तरीके से थोड़ा इनको पकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट हो चुके थे, हमारी पकौड़ियाँ आधी डन हो चुकी थी। तो देखिए इनको इस तरीके से हमें चला देना है। तो देखिए पलट पलट के इस तरीके से गोल्डन ब्राउन सेंक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी पकौड़ी बन के तैयार है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इनको निकाल लेते हैं और बहुत ही टेस्टी पकौड़ी बनी थी, बिल्कुल सॉफ्ट बनी थी। तो चलिए आपको तोड़कर दिखाते हैं कि हमारी पकौड़ी कितनी जालीदार बनी है। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं जालीदार पकौड़ी बन के तैयार हुई हैं। तो चलिए अब इनको एक साइड में रखते हैं, आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो आधा घोल बचा के रखा था हमने,
चने की दाल का जो घोल बचा के रखा था हमने आधा, तो देखिए उसमें डालेंगे दही।
तो अभी हम दो कप दही इसमें डाल देंगे और इसको ग्राइंड करेंगे।
ग्राइंड हमें अच्छे से करना है ताकि हमारा दही मठा में चेंज हो जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, अब इसको एक बड़ी भगोनी में डालते जाएँगे। तो यहाँ पर देखिए अब एक कप दही और लेंगे। तो देखिए जार में दही को डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर जार में अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो इसको ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, हमारा मठा बन के तैयार है। तो जो घोल डाला था हमने भगोने में, उसी में हम मठा भी डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए पानी अब डालेंगे अपने हिसाब से। तो मैंने आधा लीटर दही लिया था और इसमें ढाई लीटर पानी लिया है। तो टोटल तीन लीटर घोल बन के हमारा तैयार है। आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पतला घोल बन के तैयार है। अब इसमें एक चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर को अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डालेंगे आधी चम्मच मेथी दाना,
तो यहाँ पर देखिए आधी टेबल स्पून मैंने राई ली है तो राई को भी डाल देंगे।
आधी टेबल स्पून जीरा, एक पिंच हींग। तो हींग अभी खट्टी नहीं डालेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने हरी मिर्ची ली है तो इनको डाल देंगे मीठी नीम। तो देखिए अब इन सबको अच्छे से चलाएँगे। तो हमें अच्छे से इनको पकाना है ताकि हमारी कढ़ी में अच्छा टेस्ट आए। तो हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब चलिए जो घोल बनाया था हमने वो इसमें डाल देंगे, चने की दाल का और दही का। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से डाल देंगे। तो देखिए हमारी कढ़ी बहुत ही टेस्टी दिख रही है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसको हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। अभी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे। अगर अभी नमक डालेंगे ना तो हमारा मठा पूरा फट जाएगा। तो अभी हमें नमक नहीं डालना है, बाद में डालेंगे, वो आपको आगे बताएँगे। तो यहाँ पर देखिए ऐसे चलाते हुए हमें कढ़ी को पकाना है। तो यहाँ पर देखिए हमारी कढ़ी पकने लगी है, ये खोलने लगी है। तो इसको अब चलाना बंद कर सकते हैं, पहले नहीं कर सकते थे। जब तक कढ़ी खोलती नहीं है जब तक चलाना बंद नहीं करना पड़ता है। अगर चलाना बंद करेंगे तो कढ़ी फट जाएगी। तो यहाँ पर देखिए हमारी कढ़ी अच्छे से पक रही है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी कढ़ी अच्छे से खोलने लगी है। अब चलिए इसमें कुछ मसाले मिलाते हैं। तो मैंने आधी टेबल स्पून मैंने मिर्ची पाउडर लिया है, आधी टेबल स्पून लिया है धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर आप लोग डाल सकते हैं, एक स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आधी टेबल स्पून करीब मैंने लिया है कसूरी मेथी। तो देखिए कसूरी मेथी को भी ऐसे क्रश करके डाल देंगे, कसूरी मेथी से अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पर देखिए बिना बेसन की हमारी कढ़ी बन के तैयार है, जो कि बहुत ही टेस्टी बनी है, आप लोग देख सकते हैं। और इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है बनने में। और देखिए टेस्ट में भी लाजवाब बनती है कढ़ी, तो आप लोग ज़रूर बनाइए। तो यहाँ पर देखिए अब चलिए सर्व करते हैं। तो कढ़ी को देखिए हमने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। अब इसमें पकौड़ी डालेंगे। तो पकौड़ी अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मेरे को खूब सारी पसंद है तो मैं खूब सारी कढ़ी में पकौड़ी डालूँगी। तो चलिए अब इसमें हमें बढ़िया सा तड़का लगाकर तैयार करना है, जिससे कढ़ी का टेस्ट डबल हो जाएगा।
तो यहाँ पर देखिए, अब मैंने गैस पर रखा है पैन। तो पैन में डालूँगी मैं घी। तो मैं घी से बघार लगाऊँगी, आप लोग चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। तो घी को गर्म होने देते हैं। घी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें डाल देंगे एक पिंच हींग, आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। तो लाल मिर्ची पाउडर से अच्छा टेस्ट भी आता है और बघार का कलर भी आ जाता है। तो आप लोग भी डालिएगा। अब चलिए इसको कढ़ी में डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कढ़ी में मैंने डाल दिया है। तो बेसन बिना कढ़ी कैसी बनी है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप लोग चैनल पर पहली बार हों तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.